My dear students of class 12, you are most welcome in Dixit Classes. आज हम लोगों का जो टॉपिक है chapter 3 history question number 5। कल क्वेश्चन नंबर 4 हम लोग पढ़ चुके, उसकी वीडियो शायद आप लोग देख भी चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, briefly discuss the land revenue system of the English East India Company in India. Revenue माने होता है टैक्स, सरकार की आय, राजस्व, जो भी कहें। लैंड रेवेन्यू मतलब आप कह सकते हैं लगान, जमीन के ऊपर जो टैक्स दिया जाता है। ये 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है बोर्ड के एग्जाम में। Answer, revenue experiments of Warren Hastings, पहला हेडिंग ये देंगे आप। Clive and his immediate successors failed to devise a permanent system of land revenue in Bengal. Clive और उनके आने वाले जो भी सक्सेसर थे, माने जो भी उत्तराधिकारी थे, उन लोगों ने लैंड रेवेन्यू को लेकर के बंगाल में कोई भी परमानेंट सिस्टम लाने में वो असफल रहे। माने उस तरीके से, उस तरीके का डिवाइस वो नहीं ला पाए जिससे परमानेंट बेसिस पे लैंड रेवेन्यू को रेगुलेट किया जाए। Till the time of Warren Hastings, land revenue was collected by the company through Indian officers who were nominally under the authority of the Nawab of Bengal. Warren Hastings जब गवर्नर जनरल बन के आए, उसके पहले तक, यानी उनके टाइम तक लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट किया जाता था कंपनी के द्वारा। कंपनी माने East India Company, through Indian officers. जो भी Indian officers East India Company के द्वारा अपॉइंट किए जाते थे वही रेवेन्यू का कलेक्शन करते थे। Who are nominally, जिनको नाम मात्र के लिए ये कहा जाता था कि वो बंगाल के नवाब के अथॉरिटी के अंदर में है। अथॉरिटी माने अधिकार, माने वो बंगाल के नवाब के अधिकार के अंदर में नहीं आते थे, वो कंपनी के ही अधिकार क्षेत्र में आते थे, कंपनी ही उनको नॉमिनेट करती थी और वही टैक्स कलेक्ट करने का काम करते थे। इट वॉज वारेन हेस्टिंग, ये वारेन हेस्टिंग थे जिन्होंने डिवाइस किया a new system of land revenue, लगान को लेकर के एक नए सिस्टम को तैयार किया कलेक्शन एंड एडमिनिस्ट्रेशन, माने लैंड रेवेन्यू का कलेक्शन कैसे हो, यानी संग्रह कैसे हो, कैसे कलेक्ट किया जाए और उसका प्रबंधन कैसे हो, उसकी एक योजना तैयार की वारेन हेस्टिंग ने। क्या है वो योजना? पॉइंट नंबर ए, इजारदारी सिस्टम और 5 ईयर प्लान। पहली योजना जो थी उनकी, उसको इजारदारी सिस्टम या 5 ईयर प्लान माने 5 साल की योजना थी। इजारदारी system was introduced in 1772 in Bengal and Bihar. सबसे पहले बंगाल और बिहार में ये योजना 1772 में शुरू की गई, इजारदारी system. According to this system the right of collection of revenue was auction. इस सिस्टम के तहत रेवेन्यू कलेक्शन का माने रेवेन्यू संग्रह का जो अधिकार था वो नीलाम किया जाता था, माने उसकी नीलामी होती थी, नीलाम में वो बेचा जाता था। The person giving the highest bid, वो आदमी जो सबसे बड़ी बोली लगाता था, यानी सबसे ऊंची बोली लगाता था, वॉज गिवन द इजारदारी राइट, उसको इजारदारी का अधिकार दे दिया जाता था। But the system failed as it benefited neither the company nor the peasant. लेकिन यह सिस्टम असफल रहा, फेल हो गया, क्योंकि इसने न तो कंपनी की और न ही पीजेंट की किसी की भी मदद नहीं की, माने किसी बेनिफिटेड माने लाभ पहुंचाया, माने ये सिस्टम न तो कंपनी को ही लाभ पहुंचा पाया ना ही किसान ही उससे लाभ पाए, इसलिए सिस्टम फेल हो गया। उसके बाद सेकेंड सिस्टम लाए वो Warren Hastings, the system of yearly auction, सालाना नीलामी, मतलब एक साल के लिए नीलाम किया जाता था। यह सिस्टम आया था 1777 में। In 1777 another experiment was tried by Warren Hastings. Under that system land was farmed out annually. 1777 में ये दूसरा प्र-, प्रयोग जो किया गया वारेन हेस्टिंग के द्वारा, पहला प्रयोग तो असफल रहा, जो दूसरा प्रयोग किया गया उसके तहत जमीन को, यानी जो भी जोतने वाली जमीन थी, फार्म मतलब खेती करने योग्य जमीन, उस जमीन को एक साल के लिए बेच दिया जाता था, नीलाम कर दिया जाता था। अंडर न्यू सिस्टम, और इस सिस्टम और पुराने वाले इजारदारी सिस्टम में अंतर यही था कि इजारदारी सिस्टम में जो हाईएस्ट बिड था, बिडर था, यानी जो सबसे ज़्यादा बोली लगाने वाला था, उसको दिया जाता था। लेकिन इस सिस्टम में Under new system land was not given to the highest bidder. इसमें सबसे ऊंची बोली लगाने वाले को जमीन नहीं दिया जाता था, बट टू द ट्रेडिशनल जमींदार, उन परंपरागत जमींदार को दिया जाता था, माने जो पहले से जमींदारी सिस्टम में इन्वॉल्व थे उनको जमीन दिया जाता था। अगली हेडिंग आप देंगे revenue settlements under Lord Cornwallis. Cornwallis के अंदर में रेवेन्यू सेटलमेंट कैसे हुआ। The revenue experiments of Warren Hastings, Warren Hastings के जितने भी रेवेन्यू प्रयोग थे, माने टैक्स को लेकर के जो भी प्रयोग किए गए थे, came in for much criticism from companies home authorities. Company के जो होम अथॉरिटीज थे, माने कंपनी से युक्त लोग जो थे, जो जुड़े हुए लोग थे, उन लोगों ने उसकी बड़ी आलोचना की। वारेन हेस्टिंग के जो भी उन्होंने दो डिवाइस निकाले थे, दोनों की बहुत आलोचना हुई। इसके बाद द डायरेक्टर्स, कंपनी के जो डायरेक्टर्स थे, therefore appointed Cornwallis as governor general of Bengal to initiate a system of land revenue on a permanent basis. इसलिए कंपनी के डायरेक्टरों ने लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपॉइंट किया गवर्नर जनरल के रूप में बंगाल के, और इसलिए उनका अपॉइंटमेंट किया गया था कि वो एक परमानेंट बेसिस पे land revenue system को इनिशिएट करें, यानी लागू करें, उसको चालू करें। Provisions of the permanent settlement. Permanent settlement के क्या प्रोविजन थे? प्रोविजन मतलब प्रावधान, नियम। क्या-क्या नियम थे? In the permanent settlement the settlement was made with zamindars and as such it also came to be known as zamindari system. Permanent system में सेटलमेंट जमींदार के साथ किया जाता था, इसलिए इस सिस्टम को जमींदारी सिस्टम भी कहा जाता है। इसके क्या-क्या प्रोविजंस थे? Provision number 1, under the new system the revenue collector of an state became its owner as well. पहली, पहला नियम यह था कि इस नए सिस्टम के तहत जो भी रेवेन्यू कलेक्टर था, माने जो भी टैक्स कलेक्ट करता था, उसको उस स्टेट का, यानी उस जायदाद का, उस संपत्ति का या उस इलाका का मालिक बना दिया जाता था। Point number B, zamindar as he was called also gained hereditary right over the land and could sell it if necessary. जमींदार को उस जमीन का वंशानुगत हेरिडेटरी माने होता है वंशागत या वंशानुगत, पैतृक, मतलब उसको पैतृक अधिकार जमींदार लोगों को दे दिया गया कि यदि उस जमीन का मालिकाना हक उस जमींदार के पास है और यदि जरूरत पड़े, if necessary they can sell it, वो उसको बेच भी सकते थे। Point number C, but the zamindar was required to pay a fixed amount of money to the government within a stipulated date before the sunset. लेकिन जमींदारों से भी ये अपेक्षा किया गया था कि वो जो भी फिक्स अमाउंट है, माने जितना भी कर East India Company के द्वारा फिक्स किया गया था, उस फिक्स अमाउंट को जमींदार, स्टिपुलेटेड माने होता है निर्धारित, निर्धारित तारीख पे बिफोर सनसेट, सूर्यास्त के पहले, यानी सूर्य डूबने के पहले उसी डेट में वो पैसा East India Company के पास पहुंच जाना चाहिए और ये जिम्मेदारी जमींदारों को दिया गया था। इसीलिए इस सिस्टम को सनसेट लॉ भी कहते हैं, क्योंकि यह सूर्यास्त के पहले ये जमा करना था। उसके बाद अगली हेडिंग आप देंगे अदर land revenue सेटलमेंट्स, दूसरे land revenue सेटलमेंट जो थे। Realizing the disadvantages of the permanent settlement as also due to administrative difficulties, the East India Company introduced settlement in other part of India which were quite different from the line adopted in Bengal, Bihar and Odisha. Bengal, Bihar और उड़ीसा में जो लाइन अडॉप्ट की गई थी कंपनी के द्वारा, यानी जो परमानेंट सेटलमेंट लागू किया गया था, उसके रियलाइजिंग द डिसएडवांटेजेस माने उसके नुकसान का आकलन करने के बाद कंपनी ने यह तय किया कि सिर्फ माने उसके नुकसान ही नहीं हुए, बल्कि एक चीज़ और लिखा हुआ है, also due to administrative difficulties, माने एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर के भी जो परेशानी, जो कठिनाइयाँ उठानी पड़ी East India Company को, इसलिए कंपनी ने ये बंगाल, बिहार और उड़ीसा वाली लाइन को छोड़ करके देश के दूसरे हिस्से में दूसरे तरीके का रेवेन्यू सिस्टम लागू करने के बारे में सोचा। मतलब क्वाइट डिफरेंट, जो बिल्कुल अलग था, जिस तरीके का सिस्टम बंगाल, बिहार, उड़ीसा में अपनाया गया था, उससे अलग सिस्टम India के दूसरे हिस्सों में लागू करने के बारे में East India Company ने सोचा। और वो क्या था? पहला है Ryotwari settlement. The Ryotwari settlement was initiated by Thomas Munro, the governor of the Madras Presidency. Ryotwari settlement की शुरुआत की गई थॉमस मुनरो के द्वारा, जो मद्रास प्रेसिडेंसी के गवर्नर थे। The settlement was introduced in the early nineteen century in parts of South India.
और ये सिस्टम माने रैयतवाड़ी सेटलमेंट ये लागू किया गया 19वीं शताब्दी के वेरी बिगनिंग ईयर्स में साउथ इंडिया के कई सारी जगहों पे। अगली हेडिंग देंगे the salient feature of the Ryotwari settlement were as follows. क्या क्या वो थे, तीन पॉइंट मैंने लिखा है। Point number A, under the Ryotwari system the company settled the revenue directly with the ryot और कल्टीवेटर। रैयतवाड़ी सेटलमेंट के तहत कंपनी, कंपनी मतलब East India Company, रेवेन्यू का सेटलमेंट करती थी सीधे किसान से। रियोत और कल्टीवेटर, कल्टीवेटर मीन्स किसान, माने इसमें जमींदार नहीं थे, डायरेक्ट कंपनी किसान से टैक्स ले लेती थी। Point number B, the amount of revenue was assessed on the basis of productivity of the soil and nature of the crops produced. और टैक्स का अमाउंट जो निर्धारित किया गया था, माने कितना रेवेन्यू लिया जाएगा किसानों से, इसको निर्धारित किया गया था दो चीज पे। पहला नंबर दिया है प्रोडक्टिविटी ऑफ सॉइल, मतलब मिट्टी की उपजाऊ क्षमता, उसकी फर्टिलिटी के ऊपर डिपेंड करता था कि मिट्टी कैसी है और कितनी पैदावार होती है। And nature of the crop produce, और जो फसल पैदा की जाती थी वो कैसी फसल थी, मतलब किस टाइप का फसल पैदा किया जाता था, उसके आधार पे निर्धारित किया गया कि कितना टैक्स लिया जाएगा। Point number C, in Ryotwari system the amount of revenue was not fixed forever. और इस सिस्टम के तहत जो रेवेन्यू का अमाउंट तय किया गया था वो हमेशा के लिए नहीं था, नॉट फिक्स फॉर एवर मतलब हमेशा यही देना पड़ेगा ये नहीं था। It was revise regularly after 20 और 30 ईयर्स। इसको बीच-बीच में रिवाइज किया जाता था, चाहे वो 20 साल पे हो या 30 साल पे हो। उसके बाद अगला सिस्टम जो था Mahalwari settlement. In some part of the North India Holt Mackenzie initiated the Mahalwari settlement in 1822. 1822 में महलवाड़ी सिस्टम का इंट्रोडक्शन कुछ हिस्सों पे, माने कुछ नॉर्थ, नॉर्थ इंडिया माने उत्तर भारत के कुछ हिस्से पे लागू किया गया था, हॉल्ट मैकेंजी ने लागू किए। The salient feature of the Mahalwari system were as follows. इसके भी तीन system. Number 1, according to this system the revenue settlement was made village by village instead of individual land holders. इसके पहले वाले सिस्टम में रैयतवाड़ी सेटलमेंट में हम लोग पढ़े कि कंपनी डायरेक्ट किसानों से टैक्स लेती थी, लेकिन इसमें नहीं ऐसा था।
According to this system, इस सिस्टम के तहत रेवेन्यू सेटलमेंट किया गया विलेज बाय विलेज, मतलब गांव-गांव, माने एक गांव एक ही बार टैक्स दे देता था instead of individual land holder. Land holder माने भूमिधारी, माने जो किसान था, जो खेती करता था, तो व्यक्तिगत किसान से टैक्स न लेकर के उसके स्थान पे East India Company पूरे गांव से टैक्स एक ही बार ले लेती थी। Point number B, the village headman sign an agreement on behalf of a particular village to pay the stipulated amount of revenue to the government. और जो गांव का मुखिया होता था या यानी जो गांव का हेड होता था, प्रधान होता था, जो भी कहिए आप, उसको एक कागज पे साइन करना पड़ता था। वो पूरे गांव के बदले वो जो एग्रीमेंट साइन करता था on behalf of the particular village, मतलब एक गांव का, जैसे जिस गांव का वो मुखिया है तो उस पूरे गांव में जितने लोग रहते थे उनके बदले वो सिग्नेचर करता था कि हम आपको टैक्स देंगे, और जितना निर्धारित टैक्स था वो वहां पे लिखा जाता था और उस स्टैम्प पेपर पे मुखिया साइन करते थे। Point number C, an individual villager paid the revenue to the headman according to his respective holding. और गांव का प्रत्येक व्यक्ति उसकी जितनी होल्डिंग होती थी, माने जितना खेत होता था, उसके अनुसार वो अपना टैक्स ला करके गांव के हेडमैन को दे देता था, यानी प्रधान या मुखिया जो भी, उनको दे देता था। और ये मुखिया का काम था कि वो टैक्स को जमा करते थे। ये था Mahalwari system. Okay, thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ।